नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ अच्छे होंगे। Welcome back to my channel study with neha mam. आज हम पढ़ने वाले हैं विद्यालय में पानी की उचित व्यवस्था के लिए प्रार्थना पत्र। बहुत ही सरल है, बहुत ही आसान है, आपको एक बार में ही बहुत ही अच्छे से यह समझ आ जाएगा। अब हम इसको शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लिखते हैं सेवा में श्रीमान प्रधानाचार्य महोदय, राजकीय उच्च माध्यमिक विद्यालय भरतपुर, राजस्थान। यहाँ पर आपको अपने विद्यालय का नाम, अपने स्कूल का नाम लिखना है। उसके बाद हम लिखते हैं विषय। जिस विषय पर आप application लिख रहे हो वह विषय आपको यहाँ लिखना है। तो हम लिख रहे हैं पानी की उचित व्यवस्था हेतु आवेदन पत्र। महोदय, सविनय निवेदन है कि मेरा नाम राम यादव है, मैं आपके विद्यालय का छात्र हूँ। मैं यह बताना चाहता हूँ कि पिछले कुछ दिनों में हमारे विद्यालय में पीने का पानी गंदा आ रहा है, जिसके कारण विद्यालय के सभी विद्यार्थियों को बाहर जाना पड़ रहा है। कुछ विद्यार्थी अपने पैसे से पानी की बोतल खरीदते हैं, जिससे अनावश्यक पैसों की बर्बादी होती है। अतः आपसे अनुरोध है कि हमारे लिए स्वच्छ पानी की व्यवस्था कराएं। आशा है कि आप हमारी समस्या का समाधान करेंगे। उसके बाद आपको लिखना है धन्यवाद, आपका आज्ञाकारी शिष्य है। उसके बाद आपको नाम लिखना है। यदि प्रश्न में नाम दिया गया है तो आप जो नाम प्रश्न में है वही नाम यहाँ पर लिखें, और यदि प्रश्न में नाम नहीं दिया गया है तो आप कोई भी नाम यहाँ पर लिख सकते हैं। उसके बाद आपको अपनी कक्षा लिखनी है, आप कौन सी क्लास में पढ़ते हो। उसके बाद आपको यहाँ पर दिनांक लिखनी है, आप कौन सी तारीख को लिखते हो। ये था आपका विद्यालय में पानी की उचित व्यवस्था के लिए प्रार्थना पत्र। बहुत ही सरल, बहुत ही आसान, बस एक बार दो बार इसका रिवीजन कर लेना, आपको बहुत ही अच्छे से ये याद हो जाएगा। उम्मीद करती हूँ पढ़ाने का तरीका पसंद आया होगा। यदि पढ़ाने का तरीका पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।